नमस्कार बच्चों, आज का हमारा पाठ पहला पद है सूरदास जी के द्वारा लिखा हुआ, ये उद्धव तुम हो अति बड़ भागी। यह जो पाठ है सूर सागर के भ्रमर गीत से लिया गया है और इसमें चार पद हैं। यहाँ पर गोपियाँ कह रही हैं कि हे उद्धव, तुम अत्यंत भाग्यशाली हो। उद्धव कौन है? उद्धव जी को श्री कृष्ण जी ने गोपियों को समझाने के लिए भेजा है। कृष्ण ने मथुरा जाने के बाद स्वयं ना लौट करके उद्धव के जरिए गोपियों के पास संदेश भेजा कि तुम्हें परेशान नहीं होना चाहिए और योग की साधना करनी चाहिए। इस बात से खिन्न होकर, यानी कि चिढ़कर गोपियाँ उद्धव जी को उल्हाना दे रही हैं और कह रही हैं कि हे उद्धव, तुम तो अत्यंत भाग्यशाली हो। क्यों हो भाग्यशाली, ऐसा क्यों कह रही हैं वो? वो कह रही हैं कि तुम तो कृष्ण के पास रहते हो। अपरस रहत स्नेह तगातई नाहिन मन अनुरागी, कि तुम तो कृष्ण के पास भी रहते हो, फिर भी तुम्हारे मन में कोई प्रेम उनके प्रति नहीं उमड़ता है। किस प्रकार नहीं उमड़ता है? वो कहती हैं कि तुम तो ऐसे रहते हो जैसे पुरइनी पात रहत जल भीतर, कि कमल का पत्ता पानी के भीतर भी रहता है, फिर भी उस पर पानी की एक बूंद भी नहीं लगती। यानी कि तारस देह न दागी, यानी कि उसका कोई भी पानी का उस पर कोई असर नहीं होता है। फिर वो कहते हैं कि तुम तो ऐसे रहते हो जैसे कोई तेल लगी हुई मटकी पानी में डाल दी जाए, फिर भी उस पर कोई पानी की बूंद ना लगे। प्रीत नदी में पाँव न बोर्यो, दृष्टि न रूप परागी। वो कहती हैं कि तुम्हारा तो प्रीत की नदी में पाँव भी नहीं पड़ा, और हम ये एक ऐसी हैं जो गुड़ पर चींटी की भांति लगी हुई हैं, क्योंकि हम अबला भौरी हैं। भौरी यानी हम भोली भाली सी हैं जो कृष्ण के प्रेम में अपने आप को हमने डुबा लिया, लेकिन तुम तो कृष्ण के साथ रहते हुए भी उसके प्रेम से अलग हो, भिन्न हो, यानी कि तुम बड़भागी हो। फिर वो कहती हैं मन की मन ही मांझ रही, ये हमारे तो मन की मन में ही रह गई। कही जाए कौन पे उधो नाही परत कही, कि हम अपने व्यथा कैसे कहें।
अवधि आधार आस आवन की, अभी तक तो हमें लग रहा था कि श्री कृष्ण जी आ जाएंगे, इसलिए हमने अपने मन की व्यथा को सह लिया, दुख को हमने सहा। दुख सह करके हमें यह आशा थी कि श्री कृष्ण लौट कर आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब इन जोग संदेश में सुनी सुने, अब तो हमें ये जग योग के जो तुम संदेश लेकर आए हो, अब योग का संदेश देते हो, इससे तो हमारे दुख की पीड़ा और भी बढ़ गई है। और अब हम किसे कहें ये बातें, हम कैसे धीरज धरें? और हमने तो श्री कृष्ण के प्रेम में अपनी मर्यादा भी खो दी। मर्यादा न लही यानी कि हमने तो मर्यादा भी नहीं रखी उनके प्रेम में। हमारे हरि हारिल की लकड़ी, हमारे तो हरि ही एक सहारा थे। हारिल की लकड़ी यानी एकमात्र सहारा। वो कहती हैं कि हमारे लिए तो कृष्ण भगवान ही एकमात्र सहारा थे और हमने मन से, कर्म से, वचन से कृष्ण को पकड़ा हुआ था। हम तो सोते जागते सिर्फ कान्हा कान्हा रटते रहते हैं। अब हमें तुम जो संदेश दे रहे हो उन्हें भूलने का, कृष्ण को भूलने का जो संदेश दे रहे हो, वह तो हमें ऐसा लग रहा है ज्यों करोई ककड़ी, कि जिस प्रकार से कड़वी ककड़ी खा लेते हैं, हमें तो वैसा कड़वा यह संदेश लग रहा है। सूतों व्याधि हम कौन ले आए, देखी सुनी ना करी। वो कहती हैं कि ऐसी कौन सी बीमारी तुम लेकर के आए हो, हमने तो ऐसी बीमारी ना कभी देखी ना कभी सुनी। यह तो सूर तिन्हीं ले सौंपो जिनकी मन चक्री। फिर वो कहती हैं यह बीमारी तो उन्हीं को दे दो जिनके मन में खराबी है, यानी जिनके मन में चक्र है। हरि है राजनीति पढ़ी आए, और हरि भी ऐसे हैं कि अब तो राजनीति पढ़ ली है। समुझी बात कहत मधुकर की समाचार सब पाए। इकति चतुर हुतई पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए। एक तो हरि पहले ही बहुत चतुर थे और अब तो उन्होंने पढ़ाई भी कर ली है और अब उनकी बुद्धि बहुत ज़्यादा हो गई है, इसलिए वो हमें योग का संदेश भेज करके और ये कह रहे हैं कि उन्हें भूल जाए। उद्धव भले लोगे आगे के परहित डोलत धाये। और उद्धव तुम ऐसे हो कि दूसरों का हित करते फिरते हो, अब अपने ही मन फेर पाइए चलत जो होते चुराए। और तुम तुम्हारे मन में ही कोई फेर लग रहा है, क्योंकि तुम तो ऐसी अनीति का संदेश लेकर के आए हो जो नीति संगत नहीं है, जो गलत है।
जे और अनीति छुड़ाए, और तुम ये क्या काम कर रहे हो कि जो औरों से प्रेम छुड़वाते फिर रहे हो। राजा का तो यह धर्म नहीं है कि वह प्रजा को सताए, इसलिए तुम ये काम मत करो। इस प्रकार से गोपियाँ उद्धव जी के व्यवहार की तुलना करते हुए उन्हें तरह तरह से उल्हाना देती हैं। अगर आपको इस चैप्टर से संबंधित कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.